Good morning class second. Subject है आपका mathematics. So open your books and copies. इसमें देखिए, इसमें हम कर रहे हैं अपना लेसन नंबर फाइव मल्टीप्लिकेशन, जिसमें हमने मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चंस हमने किए हैं वन डिजिट नंबर में and two digit number, three digit number में हमने इसमें मल्टीप्लिकेशन किए हैं। कैरी वाले भी मल्टीप्लिकेशन इसमें हमने किए हैं। और आज हम इसमें हम करेंगे लास्ट जो इसका टॉपिक है वर्ड प्रॉब्लम, जो हमने स्टार्ट हमने किया था अपनी लाइव क्लास में, हमने वर्ड प्रॉब्लम्स में क्वेश्चंस हमने किए थे और कुछ क्वेश्चंस, एक और क्वेश्चंस इसमें हम देख लेंगे। जिन बच्चों ने कर लिए हैं क्वेश्चन बुक में वो कॉपी में क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ देखिए पेज नंबर 58 में कुछ क्वेश्चंस हमने लाइव क्लासेस में भी किए हैं और जिन्होंने कॉपी में बुक में किए थे वो कॉपी में भी इन्हें क्वेश्चंस को प्रैक्टिस आप करेंगे। तो देखिए लेसन नंबर फाइव है आपका मल्टीप्लिकेशन वर्ड प्रॉब्लम। अभी तक आपको नंबर्स में मल्टीप्लाई के क्वेश्चंस मिल रहे थे और अब आपको क्या मिल रहे हैं, शब्दों में यानी कि वर्ड्स में आपको क्वेश्चन मिले हैं। फिर आपने देखना है कि आपने इसमें क्वेश्चन में क्या करना है। क्वेश्चन क्या है देखेंगे। There are twenty four lines in each page of an exercise book. देखिए एक एक्सरसाइज बुक है जिसमें जैसा आपकी मैथ्स की बुक होगी, जो आपकी वर्क बुक होती है, किसी एक्सरसाइज बुक में क्या है जिसमें आप प्रैक्टिस बुक्स होती हैं, उनमें क्या है हर एक पेज में, जैसे ये एक पेज है, ठीक है, ये वाला जो एक पेज है यहाँ पे तो कितनी लाइन्स है, one two three four five. तो ऐसे ही एक बुक है उसमें हर एक पेज में कितनी लाइन्स हैं, ट्वेंटी फोर लाइन्स हैं। आपको बताना है कि there are in nine pages of exercise book, अगर उस एक्सरसाइज बुक में जो प्रैक्टिस बुक्स भी होती हैं उनमें नाइन पेजेस हैं, तो आपको बताना है कि टोटल लाइंस नौ, जो नौ पेजेस हैं उनमें कितनी है। तो हम क्या करेंगे, ज़्यादा का पूछा है तो हम क्या करेंगे, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। Total line lines in each page कितनी है, ट्वेंटी फोर लाइंस है। हर एक पेज में कितनी लाइन है, ट्वेंटी फोर लाइंस।
उसी तरीके से नाइन पेजेस में कितनी हो जाएँगी तो हम क्या करेंगे? Twenty four into nine twenty four को नाइन से हम क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई करेंगे। तो नाइन को सबसे पहले हम किससे करेंगे? नाइन फोर ज़ा करेंगे। नाइन फोर ज़ा कितना होता है आपका? थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स में जो सिक्स है वो आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा, ठीक है? और जो थ्री है ये कहाँ चला जाएगा आपका? टू के ऊपर क्या जुड़ जाएगा ये? कैरी। तो इसी तरीके से जो हमने कैरी वाले क्वेश्चंस भी हम लोगों ने इसमें किए हैं। फिर हम नाइन टू ज़ा करेंगे। नाइन टू ज़ा कितना होता है आपका? एटीन। और जो ये कैरी है, जो थ्री है, इसमें हम क्या करेंगे? ऐड कर देंगे। तो एटीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा आपका? ट्वेंटी वन। तो आंसर कितना है आपका? टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन। तो नौ पेजों में कितने पेज है, लाइंस हैं आपकी? Two hundred and sixteen lines in nine pages. तो ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए और बाकी क्वेश्चंस आप यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। चैप्टर आपका फाइव जो है मल्टीप्लिकेशन, ये हमारा यहाँ पे क्या हो गया है? कंप्लीट आपका हो चुका है। तो प्रैक्टिस करते रहिए। So thank you class.